Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं निशु। आज हम लोग जानेंगे बाढ़ पर आसान निबंध, वो भी हिंदी में, बहुत ही आसान शब्दों में। तो आइए शुरू करते हैं। बाढ़। बाढ़ पृथ्वी पर होने वाली प्राकृतिक आपदाओं में से एक है जो बहुत ही विनाशकारी होती है। बाढ़ आने से पूरा जनजीवन प्रभावित हो जाता है। इससे भारी मात्रा में जन धन का नुकसान होता है। एक जगह पर बहुत अधिक मात्रा में पानी आ जाना बाढ़ कहलाती है। बाढ़ कई कारणों से आते हैं, जैसे अधिक वर्षा का होना, बादल का फटना, नदी का बांध टूट जाना, अचानक नदियों का जलस्तर बढ़ जाना, समुद्र में सुनामी आना। बाढ़ आने से हर साल भयंकर तबाही होती है। हमें कई प्रकार के समस्याओं का सामना करना पड़ता है। गांव, शहर पानी में डूब जाते हैं। यातायात के साधन बंद हो जाते हैं। लोगों के मकान घर गिर जाते हैं। किसानों के फसल पूरी तरह से बर्बाद हो जाती है। बाढ़ आने के कारण बहुत संख्या में लोग मारे जाते हैं। आर्थिक तंगी हो जाती है। बाढ़ आने के बाद महामारी उत्पन्न होने का डर रहता है। तरह तरह के बीमारियां उत्पन्न होने लगती है। लोग भूखमरी के शिकार हो जाते हैं। बाढ़ से बचने के लिए हमें उचित व्यवस्था करनी चाहिए। सरकार को ठोस कदम उठाना चाहिए। सरकार को जागरूक होना चाहिए। जल निकासी और भंडारण प्रणाली का निर्माण करना चाहिए। तो आप इस तरह से बाढ़ पर हिंदी निबंध लिख सकते हो। अगर ये वीडियो पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो, तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और ऐसे ही वीडियोज़ के लिए मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye and thank you.